अकेले जीतना सीखो। लेकिन कैसे, इसके पाँच रूल्स मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। लेकिन हमें अकेला क्यों जीतना है? देखिए, जो इंसान भीड़ के साथ चलता है वो सिर्फ भीड़ का हिस्सा ही बनकर रह जाता है, लेकिन जो इंसान अकेले चलने का हौसला रखता है उसके पीछे एक दिन पूरा काफिला होता है। इसलिए किसी महान इंसान ने कहा है कि पहले अकेले चलना सीखो और फिर अकेले जीतना सीखो। नीरज चोपड़ा। आज से पाँच साल पहले इस बंदे को कोई जानदार तक नहीं था, लेकिन सब इस बंदे ने टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता। तब से इसी नीरज चोपड़ा को प्राइम मिनिस्टर से लेकर गली का बच्चा बच्चा जानता है, क्योंकि इस दुनिया की एक खासियत है कि वो मेहनत नहीं देखती। देखती है तो सिर्फ रिसॉल्ट मैरीकॉम मणिपुर के एक छोटे से गाँव में पड़ी बड़ी, लेकिन उसके सपने छोटे नहीं थे। उसके सपने हमेशा आसमान को छूते थे। अगर ये चाहती तो एक नॉर्मल जिंदगी भी बिता सकती थी, लेकिन नहीं, इसको एक आम इंसान बनकर नहीं जीना था। एक मां होने के बावजूद भी उसने लड़ने का साहस किया और अकेले में दिन रात मेहनत की और बॉक्सिंग में गोल्ड मेडल जीतकर पूरी दुनिया में अपनी जीत का परचम लहराया। उनकी लाइफ स्टोरी पर एक मूवी बनी है मैरी कॉम, जिसको आप देख भी सकते हो। ये मूवी आपको बहुत मोटिवेट करेगी। इन दोनों चैंपियंस की स्टोरी से हमें एक बात सीखने को मिलती है कि जो इंसान अकेले रहना चाहता है, अकेले में मेहनत करना जानता है, वही इस दुनिया पर राज करता है। और ये क्वालिटीज दुनिया के सिर्फ एक परसेंट लोगों में होती है। और अगर आप भी इन्हीं एक परसेंट लोगों की संख्या में आना चाहते हो, अकेले में मेहनत करके अपनी एक अलग ही पहचान बनाना चाहते हो, तो ये वीडियो आपको लास्ट तक जरूर देखना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट में मैं पाँच ऐसे रूल्स बताने वाला हूँ जिन्हें आप अपनी लाइफ में अप्लाई करके पूरी दुनिया जीत सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर अकेले रहना होता क्या है। क्या आपने आपको एक कमरे में बंद कर लेना, इसको ही अकेला रहना कहते हैं? अगर आप भी यही सोच रहे हो तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। अकेले रहने का मतलब होता है अकेले रहकर अपने गोल्स पर लगातार मेहनत करना हो, अपने लक्ष्य पर एकांत में काम करना हो। आपने पुरानी मूवीज में देखा होगा कि जब भी किसी इंसान को कोई बड़ा फैसला लेना होता है या किसी पॉलिटिकल पर्सन को कोई बड़ा डिसीजन लेना होता है, तो वह अकेले में जाकर सोचता है, क्योंकि वह अच्छे से जानता है कि जो कम एकांत में रहकर किया जा सकता है वह भीड़ में रहकर कभी नहीं किया जा सकता। और इसी तरह से जो संत हुआ करते थे वह भी अकेले में ही रहना पसंद करते थे, क्योंकि वो अच्छे से जानते थे कि अकेले रहने की पावर क्या है, इसके बेनिफिट क्या है। और यही रीजन है कि वो महान ज्ञानी हुआ करते थे। इसलिए अगर आपको भी अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा फोड़ना है, तो आपको अकेले में मेहनत करनी होगी। यार तुम लोग एक बात बताओ, तुम लोग अकेले ही आए थे और अकेले ही जाना है, तो तुम अपने गोल पर अकेले मेहनत करना क्यों नहीं चाहते हो? क्यों तुम किस्मत और दूसरों पर निर्भर रहते हो? क्यों किसी से इतना ज्यादा उम्मीद लगाते हो?
जब सपना आपका है तो मेहनत भी तो आपको ही करनी होगी। बस इसको अपने दिमाग में छाप लो। इंसान को जीतने में उसका अकेला होना कभी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता है, बल्कि अकेले रहकर ही कोई इंसान जितना सीखता है, अपने आप को अच्छे से जान पाता है कि उसके लिए क्या करना जरूरी है और क्या नहीं है। अकेला चना भाड़ नहीं पड़ सकता, लेकिन हाँ, अकेला इंसान इस दुनिया में कुछ भी हो सकता है, किसी भी चुनौती से लड़ सकता है। अकेले रहने को अपनी कमजोरी नहीं बल्कि अपनी ताकत बनाओ। आपने सिर को देखा होगा, वो अकेला ही रहता है। क्या कभी उस सिर को देखकर आपको ऐसा लगा है कि यार ये तो अकेला रहता है? कभी नहीं लगा होगा, क्योंकि अकेला रहना उसकी कमजोरी नहीं है बल्कि उसकी ताकत है। को अकेला देखकर हमेशा आपके दिमाग में यही आया होगा कि यार ये कितना स्ट्रांग है, ये कितना निडर है, और इसी कारण से उस शेर को जंगल का राजा कहते हैं। जब भी आप अकेले रहते हो तो पूरे कॉन्फिडेंस में रहो, पूरे जोश में रहो और पूरी एनर्जी के साथ अपने काम को करते रहो, क्योंकि अकेले रहने से कोई इंसान कमजोर नहीं बनता है बल्कि और भी ताकतवर बन जाता है, क्योंकि जितने भी बड़े काम होते हैं ना, उनको एक अकेला इंसान ही करता है। सबसे तेज दौड़ने वाली कार को भी एक अकेला इंसान ही चलाता है और दुश्मनों का सफाया करने वाले पावरफुल फाइटर प्लेन को भी एक अकेला इंसान ही उड़ाता है। यहां तक कि पूरे देश को भी एक अकेला बंदा प्राइम मिनिस्टर ही कंट्रोल करता है। अगर तुमने आज से इस भीड़ का सहारा लेना सीख लिया ना, तो तुम कभी खुद को इस भीड़ से अलग नहीं कर पाओगे, बल्कि तुम भी इस भीड़ का हिस्सा बनकर रह जाओगे। लेकिन हाँ, अगर आज तुमने अकेला चलना सीख लिया ना, तो एक दिन पूरी दुनिया तुम्हारे पीछे होगी। इसलिए पहले अकेला चलना सीखो, फिर अकेले दौड़ना सीखो और उसके बाद में अकेले जितना सीखो। अब मैं आपको पांच रूल्स बताने वाला हूं जिनको फॉलो करके आप अकेले रहकर पूरी दुनिया जीत सकते हो। तो चलिए एक एक को डीप में समझते हैं। रूल नंबर वन, अपने काम का दिखावा करना बंद करो। आजकल के लोगों की आदत होती है कि वो करते तो कुछ नहीं है, लेकिन बातें ऐसी करते हैं जैसे उन्होंने कोई पहाड़ तोड़ दिया हो। हाँ, हो सकता है कि आप किसी फील्ड में बहुत अच्छा कर रहे हो, लेकिन अगर आप उस फील्ड में अच्छा कर रहे हो तब भी आपको उसका दिखावा नहीं करना है, क्योंकि जब भी तुम किसी काम का दिखावा करते हो और लोग आपकी थोड़ी सी भी तारीफ कर देते हैं, तो फिर आपको ऐसा लगता है कि यार मैं तो इस काम में बहुत अच्छा हूं और मुझसे अच्छा इस काम को कोई और कर ही नहीं सकता है। और यह आपकी सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि इस दुनिया में एक से एक धुरंधर बैठे हैं और वह कब आपके काम के धज्जियां उड़ा देंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए अपने काम का दिखावा मत करो, बस अकेले में मेहनत करने में लगे रहो। जब दिखाने का टाइम आएगा ना, तो लोगों को अपने आप पता लग जाएगा, आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
लोग देखकर दांतों तले उंगली दबा लेंगे कि यार ये कैसे कर गया। रूल नंबर टू, लोगों को जवाब देना बंद करो। अगर आपसे किसी ने कुछ उल्टा सीधा बोल दिया तो आप जोश में आकर पता नहीं उसे क्या क्या बोल देते हो, और फिर अगले ही दिन आप स्टोरी लगाते हो कि मेरा जवाब मैं नहीं, मेरा वक्त देगा। Success is the best revenge. लोगों को जवाब देना बंद करो यार। ये सब हम बचपन में किया करते थे। जब आप लोगों को जवाब देते हो तो आप जोश में आकर वह सब बोल देते हो जो आप कर भी नहीं पाते हो। फ्री है दुनिया तुम पर हंसती है, तो इसलिए लोगों को जवाब देना बंद करो और अकेले में मेहनत करते रहो। लोगों को जवाब तुम्हारी खामोशी से मिल जाएगा।